Up to 7 5G bands, full HD plus super AMOLED display, 90 Hz higher refresh rate, 6000 mAh का बड़ा सा बैटरा और 33 वॉट की चार्जिंग का सपोर्ट। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं top 4 best gaming smartphones under 10 to 11,000। तो अगर आप आज के समय पर एक अच्छा सा स्मार्टफोन लेना चाहते हैं तो दोस्तों ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि गाइस आपको और भी अच्छे से समझ में आए इसके लिए हमने यहाँ पर सभी स्मार्टफोन के प्रोज और कॉन्स को भी ऐड किया हुआ है, जिससे आप ये समझ सकेंगे कि आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपको कौन सा फ़ोन यहाँ पर सूट करता है। ये जानने के लिए आपको इस वीडियो के एंड तक बने रहना होगा, तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब और घंटी बटन को ज़रूर दबा दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। मेरा नाम है राम और gadgets news hindi पे आप सभी का स्वागत है। और गाइस आज की इस वीडियो में हमने यहाँ पर सभी स्मार्टफोन्स को रैंक किया हुआ है ओवरऑल फीचर्स के हिसाब से। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं नंबर 4 की। और नंबर 4 की पोजीशन पर हमने रखा हुआ है आप सभी के लिए एक अल्टीमेट नॉन चाइनीज फ़ोन, लेकिन आपको अच्छी गेमिंग करा सकता है। और अगर आप कंटेंट वगैरह वॉच करने के साथ साथ लंबी बैटरी बैकअप या फिर अच्छा कैमरा चाहते हैं तब आप स्मार्टफोन को डेफिनेटली देख सकते हैं। दोस्तों ये फ़ोन है यहाँ पर सैमसंग की तरफ से सैमसंग का गैलेक्सी F22। इस फ़ोन के अंदर आपको क्या कुछ दिया गया है, पहले बात कर लेते हैं फ़ोन के डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी की। तो फ़ोन आपको यहाँ पर प्लास्टिक बिल्ड पर मिलता है, लेकिन TUV Rheinland certified है, तो बिल्ड क्वालिटी से आपको यहाँ पर शिकायत नहीं आती है। बाकी रही दोस्तों डिज़ाइन की बात, तो वो अपना अपना टेस्ट होता है। स्मार्टफोन का डिज़ाइन आपको कैसा मिलता है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। बाकी रही फ़ोन के कुछ अदर फीचर्स की बात, तो यहाँ पर आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है, 3.5 mm का जैक दिया गया है। फ़ोन के अंदर आपको सिंगल बॉटम फायरिंग स्पीकर मिल जाते हैं। और हाँ गाइज, ये फ़ोन आता है ट्रिपल कार्ड ऑप्शन के साथ में, तो आप यहाँ पर एक साथ में दो 4G SIM और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और ये फ़ोन आता है one of the best user interface के साथ में, जहां पर आपको मिल जाता है सैमसंग का One UI 3.1। और दोस्तों ये बेस्ड है एंड्रॉइड 11 पर। हालांकि दोस्तों यहाँ पर आपको एंड्रॉइड 11 मिलता है, लेकिन मई महीने के आसपास में आपको यहाँ पर एंड्रॉइड 12 का अपडेट भी देखने को मिल जाएगा। फ़ोन का दोस्तों सॉफ्टवेयर काफ़ी अच्छा है, आपको यहाँ पर यूजर इंटरफेस में कोई शिकायत नहीं आती। चलिए अब जान लेते हैं फ़ोन के बाकी फीचर्स के बारे में। दोस्तों ये फ़ोन आता है 6.4 इंचेस की सुपर एमोलेड पैनल के साथ में, लेकिन आपको यहाँ पर HD+ की रिजोल्यूशन मिल जाती है। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का सपोर्ट आपको यहाँ पर दिया गया है और आपको यहाँ पर मैक्सिमम 600 नीट्स की ब्राइटनेस दी गई है। तो डिस्प्ले दोस्तों अच्छी है, हालांकि फुल HD+ होता तो और ज़्यादा अच्छा होता। रही बात गेमिंग की, तो आपको यहाँ पर 90 हर्ट्ज़ की रिफ्रेश रेट और 180 हर्ट्ज़ की टच सैम्पलिंग रेट भी मिल जाती है। ओवरऑल देखेंगे तो आपको यहाँ पर जो डिस्प्ले मिल रही है वो दोस्तों काफ़ी अच्छी है, आपको यहाँ पर काफ़ी अच्छे कलर्स देखने को मिल जाते हैं, काफ़ी अच्छा व्यूइंग एक्सपीरियंस होता है। तो ओवरऑल डिस्प्ले से आपको यहाँ पर कोई शिकायत नहीं आती। रही बात दोस्तों फ़ोन के कैमरास की, तो इस फ़ोन के बैक में लगे हुए हैं 4 कैमरा, जहां पर मेन कैमरा आपको मिल जाता है 48 मेगापिक्सल का, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 का मैक्रो और 2 मेगापिक्सल का आपको डेप्थ सेंसर दिया गया है।
सामने की तरफ आपको मिलता है 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा और ओवरऑल कैमरा सेटअप तो फ़ोन का अच्छा दिया ही गया है। साथ में आपको यहाँ पर कैमरा परफॉर्मेंस भी अच्छी मिल जाती है। डे लाइट में आपको यहाँ पर कोई भी शिकायत नहीं आती। वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए आपको यहाँ पर मैक्सिमम फुल HD तक की वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन दिया गया है 30 FPS तक फ्रंट और बैक कैमरा से। कैमरा मॉड्यूल आपको यहाँ पर अच्छा मिल जाता है। फ़ोन की परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पर आपको दिया गया है MediaTek Helio G80 का चिपसेट, जो कि आपको यहाँ पर डिसेंट टाइप की गेमिंग करा सकता है। डिसेंट टाइप की परफॉर्मेंस आपको यहाँ पर मिल जाती है। 12 नैनोमीटर फैब्रिकेशन पर बना हुआ चिपसेट है, तो आपको यहाँ पर हीटिंग वगैरह की शिकायतें थोड़ी मोड़ी रहती हैं, लेकिन दोस्तों ओवरऑल फ़ोन की परफॉर्मेंस अच्छी रहती है, तो डे टू टास्क मल्टीटास्किंग आप यहाँ पर आसानी से कर सकते हैं। और गेमिंग के लिए आपको यहाँ पर लगभग 2 लाख के आसपास के AnTuTu score मिल जाते हैं, जिसका मतलब साफ है दोस्तों कि आपको यहाँ पर डिसेंट टाइप की गेमिंग परफॉर्मेंस भी मिल जाती है। इन सभी के अलावा फ़ोन के बैक साइड में लगा हुआ है 6000 mAh का बैटरा, जो कि आपको यहाँ पर 1 से 1.5 दिन का बैकअप काफ़ी आराम से दे देता है। साथ ही में ये स्मार्टफोन 15 what की चार्जिंग को सपोर्ट करता है। 15 वॉट का चार्जर आपको बॉक्स के अंदर मिल जाता है। चार्जिंग के लिए टाइप सी वाली पोर्ट दी गई है। बैकअप के हिसाब से आपको यहाँ पर बैटरी मॉड्यूल भी अच्छा मिल जाता है। रही बात फ़ोन के प्रोस की, तो आपको यहाँ पर डिस्प्ले, कैमरा, बैटरी और सॉफ्टवेयर परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी मिल जाती है। और कॉन्स की बात कर ले तो यहाँ पर आपको नॉर्मल HD+ वाली डिस्प्ले दी गई है, जबकि फुल HD+ होता तो और ज़्यादा बेहतर होता। और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको नॉर्मल टाइप की गेमिंग परफॉर्मेंस मिलती है। 4 GB RAM और 64 GB inbuilt memory के लिए नॉर्मली आपको देने पड़ते थे 13,000 रुपये, लेकिन गाइस अभी ये फ़ोन मिल रहा है 11,000 रुपये की प्राइस पर। और फ्लिपकार्ट पर यहाँ पर मंथ एंड सेल चल रही है, जिस दौरान दोस्तों अगर आपने इस स्मार्टफोन को एक्सिस बैंक के क्रेडिट कार्ड से परचेस किया तो आपको यहाँ पर 1000 रुपये तक का और भी डिस्काउंट मिल जाएगा, जिसके बाद आप इस स्मार्टफोन को सिर्फ और सिर्फ 10,000 रुपये की प्राइस पर परचेस कर सकेंगे। सो नॉन चाइनीज ऑप्शन लेना है तो डेफिनेटली आप इस फोन के साथ में जा सकते हैं। वैसे दोस्तों सभी स्मार्टफोन के जो बेस्ट बाय लिंक्स है वो हमने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे रखे हैं, तो आप जरूर से चेकआउट कर लीजिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं नंबर 3 की। और नंबर 3 पर जो गेमिंग स्मार्टफोन है दोस्तों, यहाँ पर आपको कैमरास भी अच्छे मिलते हैं, लंबी बैटरी बैकअप भी मिल जाती है और फोन आपको यहाँ पर काफ़ी अच्छी गेमिंग भी करा देता है। ये स्मार्टफोन है Realme की तरफ से आने वाला Realme का Narzo 50A। ये फोन भी आपको यहाँ पर प्लास्टिक बिल्ड पर ही मिलता है, हालांकि TUV Rheinland certified है तो बिल्ड क्वालिटी से आपको यहाँ पर शिकायत नहीं आती है। रही बात डिज़ाइन की, तो वो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि डिज़ाइन आपको यहाँ पर कैसा मिलता है। फ़ोन के कुछ अदर फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर आपको रियर माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है, 3.5 mm का जैक दिया गया है। फ़ोन के अंदर आपको सिंगल बॉटम फायरिंग स्पीकर मिल जाते हैं। और हाँ दोस्तों, ये फ़ोन आता है ट्रिपल कार्ड ऑप्शन के साथ में, तो आप यहाँ पर एक साथ में दो 4G SIM और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। फ़ोन के UI की बात करें तो ये फ़ोन आता है Android 11 base Realme UI 2.0 पर। हालांकि हल्के फुल्के ब्लॉटवेयर ऐप और ऐड अभी भी आपको मिलते हैं, लेकिन फ़ोन की जो सॉफ्टवेयर परफॉर्मेंस है वो अच्छी है, तो वहाँ पर आपको शिकायत नहीं आती। चलिए फ्रेंड्स बढ़ते हैं आगे और बात कर लेते हैं अब यहाँ पर फोन के मेन फीचर्स के बारे में। तो ये फोन आपको मिलता है 6.5 इंचेस की HD+ की IPS LCD panel के साथ में, जहां पर आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन मिल जाता है और 570 नीट्स की आपको ब्राइटनेस दी गई, जो कि अच्छी बात है।
गेमिंग वगैरह के लिए आपको यहाँ पर स्टैंडर्ड 60 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट और 120 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट मिल जाती है। सो ओवरऑल दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी यहाँ पर अच्छी है, तो डिस्प्ले आपको यहाँ पर अच्छी मिल जाती है, उसमें आपको यहाँ पर शिकायत नहीं आती है। कैमरास की बात कर ले तो फोन के बैक साइड में लगे हुए हैं 3 कैमरा, जहां पर मेन कैमरा आपको दिया गया 50 मेगापिक्सल का, 2 का मैक्रो, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर और सामने की तरफ आपको 8 मेगापिक्सल का सेल्फी स्नैपर मिलता है। ओवरऑल कैमरा सेटअप आपको यहाँ पर डिसेंट मिलता है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर मेन कैमरा से आपको आउटपुट अच्छे मिलते हैं, तो शिकायत नहीं आने वाली है। वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें तो आप यहाँ पर मैक्सिमम फुल HD की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं फ्रंट और बैक कैमरा से 30 FPS तक। तो ओवरऑल कैमरा परफॉर्मेंस दोस्तों फोन की अच्छी रहती है। वहीं पर अगर हम फोन की परफॉर्मेंस की बात कर लें तो फोन के अंदर लगा हुआ है MediaTek Helio G85 chipset, जो कि बना हुआ है 12 नैनोमीटर फैब्रिकेशन पर। तो डे टू डे यूजर्स में आपको यहाँ पर कोई भी शिकायत नहीं आती है। आप यहाँ पर अपने रोजमर्रा के जो काम है वो काफ़ी आसानी से कर सकते हैं। और गेमिंग के लिए आपको लगभग 2,10,000 के आसपास के AnTuTu score मिलते हैं, जो कि दोस्तों इस बजट के हिसाब से अच्छे स्कोर है। तो परफॉर्मेंस और गेमिंग में आपको यहाँ पर शिकायत नहीं आती। इन सभी को पावर देने के लिए फोन के बैक साइड में लगा हुआ है 6000 mAh का बैटरा, जो कि नॉर्मल यूजिंग पर आपको यहाँ पर 1.5 से 2 दिन का बैकअप दे देता है। साथ ही में फोन 18 what की चार्जिंग को सपोर्ट करता है। चार्जर आपको बॉक्स के अंदर मिलता है और चार्जिंग के लिए टाइप सी वाली पोर्ट दी गई है। तो फोन का बैटरी मॉड्यूल आपको यहाँ पर अच्छा मिलता है। लेकिन अगर फोन के प्रोज की बात करें तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको परफॉर्मेंस, कैमरा और साथ ही में बैटरी लाइफ काफ़ी अच्छी मिलती है। तो दोस्तों अगर कॉन्स की बात करें तो ये स्मार्टफोन थोड़ा सा महंगा लॉन्च किया गया था, लेकिन फिर भी इस स्मार्टफोन के अंदर हमें वाइडवाइन L1 का सर्टिफिकेशन नहीं मिलता है, जिससे आप यहाँ पर ऑनलाइन HD content वगैरह स्ट्रीम नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों ये स्मार्टफोन अभी भी आपको एंड्रॉइड 11 पर मिलता है। तो अगर आप स्मार्टफोन में इंटरेस्टेड हैं और आप फोन को परचेस करना चाहते हैं तो 4 GB RAM और 64 GB inbuilt memory के लिए आपको देने पड़ते हैं 11,500 रुपये। लेकिन सेल वगैरह में ये फोन आपको 10,000 रुपये के अंदर मिल जाता है। और अभी भी दोस्तों अमेजॉन पर आपको बैंक ऑफर्स पर ये स्मार्टफोन मिल रहा है 10,300 रुपये की प्राइस पर। सो अगर आप चाहें तो स्मार्टफोन को चेकआउट कर सकते हैं। सो गाइस आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं एक अच्छे मल्टीमीडिया फोन और साथ ही एक अच्छे गेमिंग स्मार्टफोन की। दोस्तों ये फोन आता है यहाँ पर इन्फिनिक्स की तरफ से आने वाला इन्फिनिक्स का नोट 11। पहले बात करते हैं फ़ोन के डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी की। तो ये फ़ोन आपको यहाँ पर प्रीमियम लुक के साथ में मिलता है और अच्छी बात है कि फ़ोन काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है। 7.9 mm की थिकनेस है और 184 ग्राम का ये स्मार्टफोन है, जिसका मतलब कि इन हैंड फीलिंग में भी आपको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस मिलता है। और दोस्तों जहाँ तक बात है बिल्ड क्वालिटी की, तो आपको फ़ोन प्लास्टिक बिल्ड पर मिलता है, लेकिन TUV Rheinland certified है, तो बिल्ड क्वालिटी से आपको यहाँ पर शिकायत नहीं आती। अगर हम यहाँ पर फ़ोन के कुछ अदर फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर आपको side mounted fingerprint sensor, 3.5 mm का जैक, ड्यूअल स्टीरियो स्पीकर्स, जी हाँ दोस्तों ये काफ़ी अच्छी बात है। साथ ही में ये फ़ोन ट्रिपल कार्ड को सपोर्ट करता है, तो आप यहाँ पर एक साथ में दो 4G SIM और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। यूजर इंटरफेस की बात कर ले तो ये फोन आता है एंड्रॉइड 11 बेस XOS 10 पर, जहां पर आपको ब्लॉटवेयर ऐप वगैरह तो मिलते हैं, लेकिन आप इन्हें अनइंस्टॉल कर सकते हैं। तो और जो फ़ोन की सॉफ्टवेयर परफॉर्मेंस है दोस्तों वो आपको काफ़ी बेहतर मिलती है पहले के मुकाबले, तो यहाँ पर आपको कोई खास शिकायत नहीं आती।
तो चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं फ़ोन के मेन फीचर्स की। तो इस फ़ोन में आपको दी गई है 6.7 इंचेस की फुल HD plus वाली AMOLED की पैनल, जहां पर आपको NEG DNOX का प्रोटेक्शन मिल जाता है। अप टू 750 नीट्स की ब्राइटनेस का सपोर्ट दिया गया है, तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है। आउटडोर वगैरह में आपको यहाँ पर कोई शिकायत नहीं आती है। गेमिंग के लिए आपको यहाँ पर स्टैंडर्ड 60 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट, लेकिन 180 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट का सपोर्ट मिल जाता है। सो ओवरऑल देखेंगे यार तो डिस्प्ले की क्वालिटी यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी दी गई है। चलिए बात कर लेते हैं फ़ोन के कैमरास की। तो फ़ोन के बैक साइड में आपको दो कैमरा मिल जाते हैं, जहां पर मेन कैमरा लगा हुआ है 50 मेगापिक्सल का, 2 मेगापिक्सल का आपको डेप्थ सेंसर दिया गया है। सामने की बात करें तो सामने आपको मिल जाता है 16 मेगापिक्सल का सेल्फी स्नैपर। देखा जाए दोस्तों तो यहाँ पर कैमरा सेटअप डिसेंट है और आपको यहाँ पर डे लाइट वगैरह में आउटपुट भी डिसेंट टाइप के मिलते हैं। वीडियो रिकॉर्डिंग की बात कर ले तो आप यहाँ पर मैक्सिमम 2K resolution तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं बैक कैमरा से। जी हाँ दोस्तों, ये फुल HD के ऊपर वाली रिकॉर्डिंग ऑप्शन है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और फ्रंट कैमरा से आप यहाँ पर फुल HD की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं 30 FPS तक। तो वीडियो रिकॉर्डिंग ऑप्शन आपको इस फोन में काफ़ी अच्छे मिलते हैं। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अब यहाँ पर फ़ोन की परफॉर्मेंस की। सो गाइस, ये फ़ोन आता है MediaTek Helio G88 chipset के साथ में और ये चिपसेट बना हुआ है 12 नैनोमीटर की फैब्रिकेशन पर। तो ये फ़ोन हल्का फुल्का हीट होता है दोस्तों, जब यहाँ पर आप हैवी टास्क या फिर हैवी गेमिंग करते हैं तो आपको यहाँ पर हल्की फुल्की हीटिंग की शिकायत आती है। लेकिन इसे यहाँ पर और भी कम करने के लिए फ़ोन के अंदर आपको डार्लिंग 2.0 का सपोर्ट मिल जाता है, जिससे आपको गेमिंग परफॉर्मेंस और भी अच्छी मिल जाती है। रही बात day to day task performance की दोस्तों, तो यहाँ पर आपको कोई भी इशू नहीं आने वाले, आप अपने रोज़मर्रा के काम काफ़ी आसानी से कर सकते हैं। गेमिंग के लिए आपको यहाँ पर लगभग 2,18,000 के आसपास के स्कोर मिल जाते हैं, तो गेमिंग वगैरह भी आप यहाँ पर डिसेंट टाइप की कर सकते हैं। सो ओवरऑल परफॉर्मेंस भी आपको यहाँ पर कोई खास शिकायत नहीं आती। इन सभी को पावर देने के लिए फ़ोन के बैक साइड में लगी हुई है 5000 mAh की बैटरी, जो कि नॉर्मल यूजिंग पर एक दिन का बैकअप काफ़ी आराम से देती है। और फ़ोन यहाँ पर 33 वोट की चार्जिंग को सपोर्ट करता है। 33 वोट का चार्जर आपको बॉक्स के अंदर मिलता है, चार्जिंग के लिए टाइप सी वाली पोर्ट मिलती है। तो फ़ोन का जो बैटरी मॉड्यूल है दोस्तों, ये भी आपको काफ़ी अच्छा मिलता है। बाकी रही फ़ोन के प्रोज की बात, तो दोस्तों फ़ोन के अंदर आपको डिज़ाइन, डिस्प्ले और साथ ही में बैटरी लाइफ काफ़ी अच्छी मिलती है, जहाँ पर आपको 33 वोट की चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है। और साथ ही में फ़ोन की परफॉर्मेंस भी आपको यहाँ पर काफ़ी अच्छी मिल जाती है, तो वहाँ पर भी आपको कोई शिकायत नहीं आएगी। लेकिन अगर कॉन्स की बात की जाए तो दोस्तों यहाँ पर जैसा कि मैंने आपको बताया, सॉफ्टवेयर परफॉर्मेंस आपको यहाँ पर उतनी अच्छी नहीं मिलती है और फ़ोन के कैमरास में भी यहाँ पर इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है। तो देखा जाए दोस्तों तो ये स्मार्टफोन के कुछ डिसएडवांटेजेस हैं, लेकिन अगर आपको स्मार्टफोन के प्रोस पसंद है और आप स्मार्टफोन को परचेस करना चाहते हैं दोस्तों, 4 GB RAM और 64 GB inbuilt memory के लिए नॉर्मली आपको देने पड़ते हैं लगभग 11,500 रुपये। लेकिन दोस्तों अभी ये फ़ोन मिल रहा है 10,500 रुपये की प्राइस पर, तो मैं कहूँगा यार आप ज़रूर से स्मार्टफोन को चेकआउट कर लीजिएगा। और आखिर में दोस्तों हमने आप सभी के लिए यहाँ पर एक और काफ़ी धमाकेदार फ़ोन रखा है, जो कि आपको गेमिंग तो अच्छी कराएगा ही, साथ में आपको यहाँ पर 7 5G bands भी मिल जाएंगे। और देखा जाए तो फ़ोन काफ़ी अच्छा है। ये फ़ोन है यहाँ पर पोको की तरफ से आने वाला पोको का M3 Pro 5G।
बात कर लेते हैं फ़ोन के डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी की। तो दोस्तों पोको के स्मार्टफोन काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव कलर्स वगैरह के साथ में आते हैं, तो फ़ोन का जो डिज़ाइन है वो तो आपको डेफिनेटली काफ़ी अच्छा मिलता है। और ये स्मार्टफोन भी TUV Rheinland certified है, तो बिल्ड क्वालिटी भी आपको यहाँ पर फ़ोन की काफ़ी अच्छी मिल जाती है। वहीं पर अगर फ़ोन के कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की बात कर ले तो फ़ोन में आपको यहाँ पर साइड माउंटेड वाला फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है, 3.5 mm का जैक मिल जाएगा और ये फ़ोन आता है हाइब्रिड कार्ड स्लॉट के साथ में, तो आइदर आप यहाँ पर एक साथ में दो 5G SIM या फिर एक 5G SIM और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। और जहाँ तक बात है स्पीकर्स की, तो आपको यहाँ पर सिंगल स्पीकर का सपोर्ट दिया गया है, फिर भी आपको यहाँ पर ऑडियो डिसेंट मिल जाती है। लेकिन गाइज ये थोड़ा सा पुराना स्मार्टफोन है, तो इस स्मार्टफोन के अंदर अभी भी आपको यहाँ पर Android 11 base MIUI 12 का ही सपोर्ट मिलता है। हालांकि दोस्तों यहाँ पर पोको का जो UI है वहाँ पर आपको ब्लॉटवेयर ऐप और एड्स काफ़ी कम मिलते हैं, जिसकी वजह से आपको यहाँ पर सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस फ़ोन का काफ़ी अच्छा मिल जाता है। तो फाइनली यार आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं फ़ोन के मेन फीचर्स के बारे में। तो ये फ़ोन आता है यहाँ पर 6.5 इंचेस की फुल HD plus वाली IPS LCD panel के साथ में, जहां पर कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन मिल जाता है और 500 नीट्स की आपको मैक्सिमम ब्राइटनेस दी गई है। तो देखा जाए तो यहाँ पर आपको आउटडोर के लिए काफ़ी अच्छी डिस्प्ले मिल जाती है और गेमिंग वगैरह के लिए आपको 90 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट और 180 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट भी दी गई है। इस फोन की डिस्प्ले भी आपको यहाँ पर काफ़ी अच्छी दी गई है। और जैसा कि गाइज ये एक 5G smartphone है, तो फोन के अंदर लगा हुआ है मीडियाटेक का डायमेंसिटी 700 का एक 5G chipset, जो कि आता है 7 नैनोमीटर फैब्रिकेशन पर। तो पिछले तीनों स्मार्टफोन से आपको यहाँ पर बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छा मिलता है और इस फोन में आपको पिछले तीनों स्मार्टफोन से काफ़ी हद तक कम हीटिंग की प्रॉब्लम आती है, तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है। और जहां तक बात है परफॉर्मेंस की, तो डे टू डे यूजर्स और मल्टीटास्किंग में तो ये फोन आपके लिए मक्खन जैसा काम करेगा। गेमिंग के लिए बात कर ले दोस्तों, तो आपको यहाँ पर लगभग 3 से 3.25 लाख के आसपास के ऑन टू स्कोर मिल जाते हैं। तो प्राइस के अकॉर्डिंग देखेंगे यार तो ये स्कोर काफ़ी अच्छे हैं, तो परफॉर्मेंस आपको फ़ोन की काफ़ी अच्छी मिल जाती है, गेमिंग भी आप यहाँ पर काफ़ी अच्छी कर सकते हैं। इस फ़ोन के अंदर आपको UFS 2.2 की स्टोरेज भी दी गई है, जिससे आपके यहाँ पर ऐप्स लोडिंग टाइम और रीड और राइट की जो स्पीड है वो भी अच्छी मिल जाती है। और बाकी अगर बात करें यहाँ पर फ़ोन के बैक साइड की, तो फ़ोन के बैक साइड में लगे हुए हैं 3 कैमरा, जहाँ पर मेन कैमरा मिल जाता है 48 मेगापिक्सल का, 2 का मैक्रो और 2 मेगापिक्सल का आपको डेप्थ सेंसर दिया गया है। सामने की तरफ आपको मिलता है 8 मेगापिक्सल का सेल्फी स्नैपर। हालांकि दोस्तों ये एक 5G smartphone है और काफ़ी पहले लॉन्च किया गया है, तो यहाँ पर आपको कैमरा आउटपुट तो उतना अच्छा नहीं मिलेगा, लेकिन फिर भी आप इसे अबो एवरेज कह सकते हैं। वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें तो आप यहाँ पर मैक्सिमम फुल HD की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकेंगे 30 FPS तक। और इन सभी को पावर देने के लिए फोन के अंदर लगी हुई है 5000 mAh की बैटरी। और जैसा कि मैंने आपको बताया, अगर आप यहाँ पर एक नॉर्मल यूजर है तो 1 से 1.5 दिन का बैकअप आपको यहाँ पर आराम से मिल जाता है। साथ ही में फोन यहाँ पर 18 वोल्ट की चार्जिंग को सपोर्ट करता है, चार्जर आपको बॉक्स के अंदर मिल जाएगा और चार्जिंग के लिए टाइप सी वाली पोर्ट दी गई है। तो बैटरी मॉडल भी फोन का अच्छा मिल जाता है। बात कर ले फोन के प्रोस की, तो इस प्राइस के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर डिजाइन, परफॉर्मेंस और 5G ready smartphone मिल रहा है, जहां पर आपको 7 5G band का सपोर्ट मिल जाता है, तो ये भी अच्छी बात है। और हाँ गाइस, अगर हम बात कर लें यहाँ पर फ़ोन के कॉन्स की, तो यहाँ पर आपको कैमरा परफॉर्मेंस उतनी अच्छी नहीं मिलती है और थोड़े मोड़े ब्लॉटवेयर ऐप वगैरह आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। 4 GB RAM और 64 GB inbuilt memory के साथ में नॉर्मली ये फ़ोन मिलता है लगभग 14,500 रुपये की प्राइस पर। लेकिन दोस्तों फ्लिपकार्ट पर अभी ये फ़ोन मिल रहा है आपको 12,000 रुपये की प्राइस पर। और अगर आपने यहाँ पर एक्सिस बैंक के क्रेडिट कार्ड से स्मार्टफोन को परचेस कर लिया तो दोस्तों ये फ़ोन आपको मिलने वाला है 10,500 रुपये की प्राइस पर। और 10,000 रुपये के अंदर आपको यहाँ पर एक अच्छा खासा 5G smartphone मिल रहा है। तो दोस्तों मेरे हिसाब से आपको इस डील को ज़रूर चेकआउट करना चाहिए। वैसे दोस्तों ये थे वो टॉप 4 स्मार्टफोन जो कि आपको गेमिंग भी अच्छी कराने वाले हैं और साथ ही में फ़ोन के जो कैमरास वगैरह हैं वो भी आपको अच्छे मिल जाएंगे। आपको यहाँ पर कौन सा स्मार्टफोन अच्छा लगा वो मुझे आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी, तो लाइक और शेयर करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब और घंटी बटन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं ऐसी एक और वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।